जैन पाकशाला पाठशाला सरला के साथ में आज हम जानेंगे भक्ति का चमत्कार कि कैसे सेठ धनंजय ने भगवान की सच्ची भक्ति करते हुए स्तोत्र रचना की और अपने पुत्र का विष दूर किया और भक्ति की महिमा को संसार में उजागर किया।
सेठ धनंजय संस्कृत के बड़े विद्वान कवि थे। एक बार की बात है, जब वे मंदिर में सुबह के वक्त पूजन कर रहे थे, बड़ी भक्ति भाव से भगवान के चरणों में लीन होकर वो अपनी पूजा कर रहे थे। तभी उनके घर से संदेशा आता है कि उनके इकलौते पुत्र को सांप ने काट खाया और वो बेहोश पड़ा है। परंतु सेठ जी बिल्कुल विचलित नहीं हुए, वे अपने भक्ति में अपनी पूजा में लगे रहे। घर वार घर से दो तीन बार संदेशा आया, लेकिन उन्होंने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। बिल्कुल शांत भाव से अपनी भक्ति में अपनी पूजा में लगे रहे। तब उनकी पत्नी को बहुत गुस्सा आया और वो सेठानी अपने बेहोश बालक को लेके मंदिर में आ धमकी और बच्चे को वहाँ लिटा दिया और कहा कि ऐसी कैसी तुम्हारी पूजा है जो तुम इस बेहोश बच्चे को नहीं देख रहे हो, जो ये मरने वाला है और तुमको अपनी पूजा की पड़ी है। बोले, तुम्हारे भगवान में शक्ति हो तो मेरे बेटे को बचा के दिखाए, तुम ऐसे कैसे कर सकते हो? वो बहुत नाराज़ हो रही थी कि इधर बेटा मूर्छित पड़ा है और पिताजी भक्ति में लीन है। जब सेठ जी की पूजा खत्म हुई, उन्होंने शांत भाव से देखा बेटा मूर्छित है। तब उन्होंने सोचा कि अरे, अगर मैं कुछ नहीं करूँगा तो सबकी धर्म से आस्था उठ जाएगी, मेरी भक्ति बदनाम हो जाएगी, धर्म बदनाम हो जाएगा, भगवान बदनाम हो जाएँगे कि ओह देखो भगवान की भक्ति में एक भक्त ऐसा लगा कि उसने अपने बेटे के जीवन की भी चिंता नहीं की। तब उन्होंने सच्चे मन से भगवान के सामने विषापहार स्तोत्र की रचना की। भक्ति भाव से भगवान की स्तुति की और स्तुति करते करते जब वो चौदहवें श्लोक में पहुँचे और जब उन्होंने ये कहा कि हे भगवान, आप ही मंत्र हो, आप ही मणि हो, आप ही रसायन हो, आपके प्रभाव से क्या नहीं हो सकता। और इधर वो भक्ति कर रहे थे, उनकी भक्ति चल रही थी और उधर बेटे का विष धीरे धीरे उतर रहा था। उन्हें कुछ भी नहीं पता, वो तो लोग देख रहे थे, वे तो सिर्फ आंख बंद करके भगवान के सामने बैठे भगवान की भक्ति में लीन थे। जो ही उनका स्तोत्र पूरा हुआ, उन्होंने भगवान को नमोस्तु किया और पलट कर देखा तो बेटा उठ के बैठ गया। चालीस छंदों में उन्होंने जो रचना की विषापहार स्तोत्र की, वो रचना इतनी प्रसिद्ध है और इतनी प्रभावशाली, आज भी उसको पढ़ने से लोगों के दुख दूर हो जाते हैं। ऐसी स्तुति रची कि बेटे का विष दूर हो गया और उनकी भक्ति और उनकी वो रचना अमर हो गई। और आज विषापहार स्तोत्र के नाम से सभी जैनी उसे पढ़ते हैं, सभी लोग उसे पढ़ते हैं और अपना, अपने भावों की शुद्धि करते हैं।
आज भी सच्ची श्रद्धा, भक्ति और परिणामों की विशुद्धि के साथ इसका पाठ किया जाए तो चमत्कार आज भी होते हैं।